सेठ धनराज,
बोलो छो, बोलो।
आपके पास एक कोठी है swarg नाम की, मैं उसे खरीदना चाहता हूं।
हाँ बराबर, मगर मैं उसे बेचना नहीं चाहता।
सोच लीजिए, मुंह मांगी कीमत दूंगा।
मैं फिर भी तैयार नहीं हूं।
पचास में भी नहीं,
अरे भैया पचपन में भी नहीं।
साठ में,
તમે समझता केम नहीं? मैंने बोल दिया ना आपको।
सत्तर में,
आप कौन साहब बोल रहे हैं?
अस्सी,
आखिर इस कोठी में ऐसा है क्या? म, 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 मेरा मतलब है कि
नब्बे।
ठहरिए ठहरिए ठहरिए, आप इतनी जिद कर रहे हैं तो मैं आपका दिल तोड़ूंगा नहीं, मगर एक बात पूछूंगा मैं, आप कहीं मजाक तो नहीं कर रहे हैं ना?
मैं मजाक नहीं करता।
ठीक है ठीक है, हा? आप मेरे घर पर रुपया लेकर आ जाइए, मैं सब कागजात तैयार करवाता हूँ। ओके
कागजात मैं तैयार करवा चुका हूं, आपको सिर्फ दस्तखत करना है।
वेरी गुड,
मेरा आदमी नब्बे लाख लेकर बाहर खड़ा है, जाकर दरवाजा तो खोलिए।
ओके। एक काम करिए, रखना मत, मैं भी आता हूं, रखना मत।
Good morning. ये रहे आपके कागजात और ये रहे आपके नब्बे लाख।
अंदर आइए ना, आइए ना, आइए आइए, आओ ना।
ओके,
हेलो भाई साहब, लेकिन आपको कैसे पता चला कि मैं नब्बे लाख पर आकर ही मान जाऊंगा?
मुझे आदमी की औकात का अंदाजा है धनराज, मैं जानता हूं कौन कहां आकर टूट सकता है।
ये लीजिए।
हमारे गुजराती में एक कहावत है कि जो आदमी की बात समझ में ना आए उसके साथ कभी सौदा नहीं करना चाहिए। लेकिन मुझे आपकी बात समझ में आती है, इसके लिए मैं आपके साथ सौदा करूंगा, क्योंकि इसमें मेरा फायदा है। <laughs> ये लीजिए। एक बात मुझे बताइए, आपके भाई साहब जमीन के भाव को आसमान तक पहुंचाना चाहते हैं क्या?
जी नहीं, उनका प्रोग्राम थोड़ा उल्टा है। वो आसमान पे बैठे हुए कुछ लोगों को जमीन पे लाना चाहते हैं। Well, good day and enjoy yourself please.
अजी रोकड़ा उधार काली, अजी रोकड़ा ने उधार काली, चरर चरर मारे चकडोल चले, चरर चरर, अजी रोकड़ा ने उधार काली। આવું આવું।
हेलो,
सेठ जी, सेठ जी, आपकी फैक्ट्री में आग लग गई है।
क्या फैक्ट्री में आग लग गई?
जी हाँ।
अरे कौन बोलते हो तुम?
मैं वॉचमैन बोल रहा हूँ।
कैसे?
वॉचमैन।
कारीगर, कारीगर है, कारीगर, फैक्ट्री में आग लगी गई है, कारीगर है, कारीगर। अरे उधर डाल दो पानी, उधर मेरा चोरी है, चोरी है मेरा।
धनराज।
कृष्णा तू?
हाँ, मैं तुम्हारी बर्बादी का नजारा देखने के लिए आया हूं। याद है धनराज, ठीक ऐसा ही नजारा हमने पहले भी कभी देखा है। फर्क सिर्फ इतना है कि उस वक्त तुम खुश थे और आज मैं खुश हूं।
मैं समझ गया, मैं समझ गया, सब तूने ही करवाया, ये सब तूने ही करवाया, मैं समझ गया।
ये कहो धनराज कि भगवान ने तुम्हारे बुरे कर्मों की सजा दी है तुम्हें। तुम्हारा बुरा वक्त आ गया है धनराज। यहां तुम्हारे मिल में आग लग गई है और वहां नब्बे लाख पाने के चक्कर में तुमने swarg भी बेच दिया।
मैं समझा नहीं।
जरा सोचो कि अगर वो नब्बे लाख भी तुम्हारे पास ना रहे तो?
नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा हरगिज़ नहीं हो सकता।
सिर्फ तुम्हारी गुजराती में ही नहीं, दुनिया की हर जबान में एक कहावत है कि ऊपर वाले की लाठी में आवाज नहीं होती।
नहीं।